स्कोप या branches of psychology. General psychology. General psychology में जो सामान्य इंसान है, सामान्य इंडिविजुअल है, उसके मेंटल लाइफ के बारे में स्टडी किया जाता है या उसके साथ डील किया जाता है, उसे कहते हैं जनरल psychology. कंपैरेटिव और एनिमल psychology में जो एनिमल है उसके बिहेवियर के बारे में स्टडी किया जाता है और उसके बिहेवियर को इंसान या दूसरे जानवर से कंपेयर किया जाता है। फिजियोलॉजिकल psychology में जो हमारी बॉडी है बॉडी है या बॉडी के ऑर्गन्स हैं, उनका क्या इफेक्ट पड़ रहा है हमारी ह्यूमन बिहेवियर पर, उसके बारे में स्टडी किया जाता है। और जेनेटिक psychology को हम डेवलपमेंट psychology भी कहते हैं। और इसमें स्टडी किया जाता है जो बिहेवियर डेवलप होते हैं हमारे बर्थ के समय, चाइल्डहुड के समय, एडोलसेंस, ओल्ड एज के समय। और जो चाइल्ड psychology है उसमें जब बच्चा पैदा होता है और बारह एज तक जो उसका बिहेवियर में चेंज आता है, जो बिहेवियर होता है उसका, उसके बारे में स्टडी किया जाता है चाइल्ड psychology में। एबनॉर्मल psychology में जो इंडिविजुअल एबनॉर्मल है, मतलब अनयूजुअल है, असाधारण है, उसके बिहेवियर के बारे में स्टडी किया जाता है और मेंटल डिसऑर्डर के बारे में और उस मेंटल डिसऑर्डर के कोज के बारे में और ट्रीटमेंट के बारे में स्टडी किया जाता है। सोशल psychology में कैसे एक पर्सन दूसरे पर्सन से इन्फ्लुएंस हो रहा है, उसके बिहेवियर में क्या चेंज आ रहा है दूसरों, दूसरे के साथ इन्फ्लुएंस होके, दूसरों से इन्फ्लुएंस होके, तो उसके बिहेवियर के बारे में स्टडी करना होता है सोशल psychology, कैसे उसका बिहेवियर चेंज हो रहा है दूसरों से प्रभावित होके। क्लिनिकल psychology में जो भी टेक्निक्स होती हैं डायग्नोसिस करने के लिए, ट्रीटमेंट करने के लिए, उसके बारे में स्टडी करना होता है clinical psychology. Educational psychology student की प्रॉब्लम को सॉल्व करता है, उसके बारे में स्टडी करता है और जो एजुकेशनल एजुकेशनल सेटिंग होती है इंडिविजुअल की, उसमें एजुकेशनल सेटिंग में इंडिविजुअल उसके बारे में स्टडी करता है और जो स्टूडेंट है और टीचर है उन दोनों का क्या बिहेवियर है क्लासरूम में, उसके बारे में स्टडी करना और स्टूडेंट और टीचर में क्या रिलेशन है और कैसे स्टडी मेथड है, कैसा स्टडी मेथड है और टीचिंग मेथड कैसा है, उसके बारे में स्टडी करना क्या होता है educational psychology. Industrial psychology relation बताता है मैन और मशीन के बारे में, मैन और मशीन के बीच का रिलेशनशिप है और जो इंडस्ट्री में जो भी प्रॉब्लम आ रही है, जो भी वर्कर्स के बीच में प्रॉब्लम आ रही है और वर्कर्स के बिहेवियर के बारे में जाना और वर्कर्स की प्रॉब्लम के बारे में जानना और कैसे इंडस्ट्री की ग्रोथ हो सकती है, उसके बारे में स्टडी करना, ये सब आता है इंडस्ट्रियल साइकोलॉजी में। पैरासाइकोलॉजी में पैरासाइकोलॉजी कभी भी साइंटिफिक लोग को फॉलो नहीं करती। जैसे कि हमारी है टेलीपैथी तो टेलीपैथी में कुछ साइंटिफिक बात नहीं है। ये टेलीपैथी एक अलग से ही है कि भाई टेलीपैथी हो गई, सेम मिल गए ऐसे। ये एक्सपेरिमेंटल साइकोलॉजी में क्या होता है, जो थ्योरीज और प्रिंसिपल को उपयोग करके जो हमें जो भी मिलता है मतलब थ्योरीज और प्रिंसिपल जो मिलते हैं एक्सपेरिमेंट करके उसे कहते हैं एक्सपेरिमेंटल साइकोलॉजी। और अप्लाइड साइकोलॉजी अप्लाइड साइकोलॉजी में क्या होता है, जो हम प्रैक्टिकल सोल्व करते हैं कोई भी प्रॉब्लम, उसे कहते हैं अप्लाइड साइकोलॉजी।